Hello and welcome to MFF Hindi. तो गाइज इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं एक बेस्ट game mode के लिए बेस्ट टीम। यस, काफ़ी ज़्यादा लोग, चाहे नए हो या पुराने हो या फिर मीडियम प्लेयर हो, बहुत से लोग नहीं खेलते उस game mode को, पता नहीं क्यों, शायद टाइम की वजह से या फिर उनको इंटरेस्ट नहीं आता है खेलने में या क्या वजह है मुझे नहीं पता, लेकिन उस game mode को नहीं खेलते हैं। हालांकि ऑटो प्ले में चलता है ये game mode, आपको खेलना नहीं है, आपको देखना नहीं है, इसको बस आपको लगा देना है। अपने तीन कैरेक्टर को लगा दो, ऑटो पे छोड़ दो, ऑटो प्रोग्रेस पे ऑटोमेटिक क्लियर हो जाएगा। लेकिन फिर भी नहीं करते हैं, पता नहीं क्यों। और ये game mode है story mode. Guys story mode आपको डेली खेलना है, जितना भी आप खेल सकते हो। लाइक ठीक है, आप यहाँ पे ट्रू शील्ड नहीं खेल सकते, द ऑल वार नहीं खेल सकते तो भी दिक्कत नहीं है, द फ्यूचर एंड हेयर नहीं खेल सकते तो भी दिक्कत नहीं है, लेकिन कम से कम एक तो खेलो, डायमेंशन क्लास वाला तो पूरा करो। और इसके लिए ultimate खेलने के लिए आपको कौन सा टीम लगेगा, बेस्ट कौन सा रहेगा, मैं आपको यहाँ पे बताने वाला हूँ। लेकिन उससे पहले आप ये जान लो कि ये story mode इतना ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्यों है, मैं इस पर फोकस करके क्यों बोल रहा हूँ कि भाई ये सबसे ज़्यादा बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट game mode है। तो देखो, अगर आप वर्ल्ड बॉस लेजेंड नहीं खेल पा रहे हो या फिर मान लो एक बार ही खेल पा रहे हो, ठीक है, और आप story mode डेली खेलते हो, तो आपको बहुत ज़्यादा बेनिफिट होने वाला है। देखो यहाँ पे बेसिक रिवॉर्ड, ये है बेसिक रिवॉर्ड, मतलब ये गारंटी के साथ में मिलने वाला, ईओडी टीसीपी, ये दो मटेरियल आपको गारंटी के साथ मिलेंगे अगर ये फ्रेगमेंट नहीं मिला तब। काफ़ी लोग बोलते हैं भाई हमको फ्रेगमेंट नहीं मिलता है तो story mode खेल के क्या फ़ायदा। तो भाई साहब story mode खेलने का यही फ़ायदा रहेगा कि ईओडी और टीसीपी मिलेगा गारंटी के साथ में। हाँ, यहाँ पे ज़्यादा नहीं मिलता है, दो चार के क्वांटिटी में मिलता है। यहाँ पे आप देख सकते हो नौ फ्रेगमेंट आपको कलेक्ट करना है, और नौ फ्रेगमेंट कलेक्ट करने के लिए आपको यहाँ पे देखो दो स्टोरी में ये मिलेगा, ठीक है। तो और यहाँ पे आप देख सकते हो इसमें भी दो स्टोरी है, और इसमें भी दो स्टोरी है, इसमें भी दो स्टोरी है, इसमें भी दो स्टोरी है, और इसमें भी दो स्टोरी है, और इसमें तीन स्टोरी है, ठीक है। और यहाँ पे आप देख सकते हो इसमें दो स्टोरी है और इसमें भी दो स्टोरी है। तो लगभग उन्नीस बार आपको प्ले करना है। और सोचो अगर बीस बार भी आपको दो दो मिल गए तो कितना मिलेगा, चालीस ईओडी या फिर चालीस टीसीपी, चालीस चालीस के अमाउंट में आपको ईओडी टीसीपी मिल जाएगा, जो कि एक बार वर्ल्ड बॉस लेजेंड खेलोगे तो आपको वहाँ से बीस, पंद्रह, बीस, पच्चीस तक ही मिलता है। तो सोचो आप यहाँ पे वर्ल्ड बॉस लेजेंड खेल रहे हो एक बार और एक्स्ट्रा, आपके पास कैरेक्टर नहीं है, आपके पास सिर्फ तीन ही कैरेक्टर है वर्ल्ड बॉस लेजेंड खेलने के लिए, लेकिन आप story mode खेल रहे हो तो मतलब एक बार और वर्ल्ड बॉस लेजेंड खेल रहे हो, ठीक है, ईओडी टीसीपी आपको मिल रहा है, इतना ज़्यादा मिलेगा। और गलती से अगर आपको स्टोरी फ्रेगमेंट मिल गया और स्टोरी फ्रेगमेंट कंबाइन करने के बाद आपको क्या क्या मिल सकता है, स्टोरी फ्रेगमेंट कंबाइन करने के बाद आपको ctp मिल सकता है और ये रैंक अप वाला टिकट मिल सकता है। और यहाँ से अगर आपको टीसीपी और ईओडी मिलेगा तो दो सौ ढाई सौ करके मिलेगा, ठीक है, ढाई ढाई सौ करके मिलते हैं टीसीपी और ईओडी। इतना ही नहीं, आपको जो बायोमेट्रिक मिलते हैं ना यहाँ से, ये देखो ये कैरेक्टर के बायोमेट्रिक मिलते हैं हर story mode पे अलग अलग कैरेक्टर के बायोमेट्रिक। यहाँ पे देखो मोडोक का मिल रहा है, यहाँ पे देखो लुकेज का मिल रहा है, ठीक है, और यहाँ पे देखो वेनम का मिल रहा है। तो हर story mode पे अलग अलग कैरेक्टर के बायोमेट्रिक आपको मिलेंगे। अभी आप बोलोगे भाई ये सब कैरेक्टर जो हमको मिल रहे हैं इनको तो बिल्ड ही नहीं करना है, ये इतने खास कैरेक्टर नहीं है, तो फिर हम क्या करेंगे यहाँ से इनका बायोमेट्रिक लेके।
तो भाई इनका बायोमेट्रिक लेके आप अपने कैरेक्टर को लेवल 80 कर सकते हो। जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हो मेरा हल्क लेवल 80 पे है। और गाइज मैं आपको ये बता दूं कि ये मेरा नया अकाउंट है, यानी कि M F F free to play guys, ये जो 90 डे चैलेंज वाला अकाउंट है ना वही है। यस, कुछ लोग बोले थे भाई तुम्हारे अकाउंट में कितना प्रोग्रेस हुआ, वो भी देखना था। तो गाइज आप यहाँ पे देख सकते हो मेरे इस अकाउंट का प्रोग्रेस, मैंने लेवल 80 कर लिया हल्क को और मैं यहाँ पे खेल सकता हूँ अल्ट्रॉन। यस, मैं अल्ट्रॉन क्लियर कर रहा हूँ, मैं आपको यहाँ पे दिखा दूँ। अभी मैं आपको टीम बताता हूँ, ठीक है, story mode के लिए मैं क्या टीम यूज़ कर रहा हूँ इस अकाउंट में वो आपको मैं बता देता हूँ। पहले आप यहाँ पे देख लो अल्ट्रॉन मेरा क्लियर हो रहा है। लाइक अब अगर गौर पे देखोगे, देखो ये चैलेंज यहाँ पे रहता है, तो ये देखो दो बार मैंने क्लियर कर लिया है, यानी कि दो बार हमने अल्ट्रॉन क्लियर कर लिया है अपने इस अकाउंट में। यस गाइस, मैं इसका अपडेट नहीं दे पा रहा हूँ आपको। कार्ड हमारा ये सेम टू सेम अभी वही है, मैंने इस पर कुछ काम नहीं किया है। तीस परसेंट इग्नोर डिफेंस और यहाँ पे इकतीस परसेंट का कूल डाउन है और पच्चीस परसेंट के ऑल अटैक से मैं अल्ट्रॉन क्लियर कर रहा हूँ जीरो परसेंट पियर से, ठीक है, विथ लेवल एट्टी हल्क। तो ये है मेरे अकाउंट का अपडेट। बाकी चलो मैं आपको यहाँ पे बता देता हूँ कि मैं story mode, ये story mode कैसे क्लियर करता हूँ, यानी कि कौन से कैरेक्टर से आ, मैं इसको खेलता हूँ। तो मेरा जो story mode का टीम है वो ये वाला है। यहाँ पे आप देख सकते हो वास्प है और वेलकरी है और हल्क है। अब यहाँ पे मैं यूज करता हूँ हल्क को मेन डीपीएस के तौर पे, वन वन लगा देता हूँ। आप यहाँ पे देख सकते हो मैंने क्लियर किया है, आई थिंक कहाँ तक गया है ये, ओके तो ये देखो यहाँ पे फाइव वन तक गया है और सिक्स वन नहीं खेला मैंने अभी तक, क्योंकि इसमें ना reflected damage enemy receive from villain, तो यहाँ पे हल्क हमारा मर जाएगा और यहाँ पे क्लियर करने वाले हैं वास्प और वेलकरी मिलके, ये दो लोग मिलके क्लियर करेंगे इस स्टेज को, ठीक है। तो आप ऑटो पे लगा दोगे, वन वन पे मैं लगाता हूँ ऑटो पे और मेरा हल्क कर लेता है क्लियर। कैसे करता है पता है, इसके पास में ये जो इसका फोर्थ स्किल है ना, इससे इसकी हेल्प से ये करता है। देखो यहाँ पे क्या है, thirty three percent chance to penetrate with super armour barrier shield and all damage immunity. ये जो वर्ड है ना ऑल डैमेज इम्यूनिटी, यही इसको हेल्प करता है क्लियर करने में story mode का ऑल स्टेज। लाइक देखो कहीं कहीं पे रिस्ट्रिक्शन रहता है कि फिजिकल अटैक वाले कैरेक्टर डैमेज नहीं दे पाएंगे। लाइक अगर आप यहाँ पे देखोगे तो एनर्जी अटैक वाले कैरेक्टर इसमें डैमेज नहीं देंगे, ठीक है। लाइक अगर आप यहाँ पे देखोगे टू वन पे, तो यहाँ पे फिजिकल अटैक वाले कैरेक्टर डैमेज नहीं देंगे, यानी कि अगर सीधा सीधा देखा जाए तो हल्क यहाँ पे काम नहीं करेगा, लेकिन फिर भी काम करता है। क्यों? क्योंकि इसके पास में है पेनिट्रेशन, जो कि पेनिट्रेट कर देता है। ये जो इम्यूनिटी लेके आते हैं ना सामने से एनिमी, उसको ये पेनिट्रेट कर देता है। वो जो इम्यूनिटी होता है वो पेनिट्रेट करके भी उनको डैमेज देता है। तो Hulk one of the best character है फॉर story mode. अगर आप एकदम से नए हो, लाइक मेरे अकाउंट के जैसा है, ये सभी कुछ लोग बोलेंगे भाई Thor is the best farmer. हाँ, थॉर बेस्ट फार्मर है, बट लेकिन किंतु परंतु की बात है, अगर थोड़ा सा कार्ड आपका अच्छा बन गया तो वो हल थॉर के पास क्या है ना, ए ए ओ ई मतलब एरिया ऑफ इफेक्ट ज़्यादा है, उसका स्किल जो है ना काफ़ी एरिया में डैमेज देता है, तो इसलिए वो थोड़ा फास्ट क्लियर करता है और चारों तरफ जो मॉब रहते हैं उनको जल्दी से वो आ, मारता है, तो इसलिए वो बेस्ट है। बाकी हल्क उतना ज़्यादा ए ओ ई नहीं उसके पास है, लाइक इतना ज़्यादा इफेक्ट नहीं है, इसका एरिया कवर नहीं करता है इसका स्किल, लेकिन फिर भी ये यहाँ पे डैमेज करने के लिए बहुत अच्छा है, बेस्ट है। मैं इसी को यूज़ करता हूँ। और ये जो टीम है आप यहाँ पे जो देख रहे हो, वास्प मैंने यहाँ पे क्यों लगाया है, रीज़न मैं आपको बता देता हूँ वास्प लगाने का। तो देखो सबसे बड़ा रीज़न ये है, यहाँ पे रिमूव ऑल डिबफ मिल रहा है ट्वेंटी सेकेंड के लिए, और ये पच्चीस सेकेंड को कूल डाउन में, मतलब लगभग एनी ऑल टाइम रहता है ये। रिमूव ऑल डिबफ से क्या होता है, इससे आपका हल्क फंसेगा नहीं। जो story mode खेलते वक्त जो बाउंडर आते हैं, जो वो सर्कल चक्री घूमता है, मतलब एनवायरनमेंट में जो चलता रहता है हैजार्ड, मतलब जो उन लोगों का अटैक रहता है, स्टन कर देते हैं, कभी-कभी आपको बाइंड कर लेंगे, ऐसे कंट्रोल कर लेंगे, ठीक है, तो वो सब नहीं कर पाएंगे हल्क को जब तक ये वास्प रहेगी टीम में। और इतना ही नहीं बल्कि वास्प अपने यूनिफॉर्म इफेक्ट के साथ में बीस परसेंट एच पी भी दे रही है, जो कि अप्लाई टू ऑल एल आई है, यानी कि हल्क को भी ये बीस परसेंट एच पी दे रही है। और हल्क मतलब एचपी के साथ में ही डैमेज करता है, तो जितना ज़्यादा एचपी रहेगा उतना ज़्यादा डैमेज हल्क करेगा। और आप यहाँ पे देख सकते हो एक लाख का एचपी है मेरे हल्क पे, कितना, एक लाख का एचपी है भाई इस कार्ड से, इस कार्ड के इफेक्ट से। और इस कार्ड पे आप देख सकते हो सिर्फ दस परसेंट का एचपी है, बाकी बीस परसेंट वास्प से मिल रहा है। और मैंने यहाँ पे अपना आइसोइट वगैरह उसी हिसाब से लगाया है, लाइक प्रोटेक्ट द कैप्टन लगाया है, जहाँ से हमको एचपी मिल रहा है। और ऑब्लेक्स में भी मैंने इग्नोर डॉज और एचपी का ऑब्लेक्स लगाया है, ठीक है। एक सौ पचास परसेंट वाला, एक सौ चालीस परसेंट वाला प्रॉक है। हालांकि ये इतना बढ़िया तरीके से काम नहीं करता, इस पर मेनी रेज का इफेक्ट रहता तो और ज़्यादा बढ़िया रहता, लेकिन इग्नोर डॉज और एचपी ये दो चीज़ परफेक्ट है, इसलिए मैंने इसको लगा दिया। हालांकि प्रॉक भी जब आपका आएगा तो काफ़ी अच्छा डैमेज होगा। तो ये टीम बेस्ट टीम है फॉर story mode. देखो यहाँ पे अगर आपके पास वेलकरी नहीं है तो आप इसके जगह पे सूरी लगा सकते हो। अब यहाँ पे देखो सूरी या फिर वेलकरी लगाने का रीजन क्या है। हालांकि मैं आपको यहाँ पे बोल सकता हूँ कि भाई यहाँ पे टास्क मास्टर बेस्ट काम करेगा, क्योंकि अप्लाई टू ऑल एल आई है और सुपर हीरो सुपर विलन दोनों के खिलाफ में उसका डैमेज इंक्रीज वाला बफ है। तो देखो यहाँ पे क्या कंडीशन है ना, अगर आप टास्क मास्टर लगा लेते हो तो जैसे कि मैंने बताया रिस्ट्रिक्शन, ठीक है, रिस्ट्रिक्शन रहता है। अभी यहाँ पे आप देखोगे सिक्स वन पे, एक मिनट, सिक्स वन पे ये देखो विलन मर जाएंगे इस स्टेज में, तो टास्क मास्टर भी विलन है, हल्क भी विलन है, तो सिर्फ बचेगी वास्प, और वास्प अकेले क्लियर नहीं कर पाएगी इस स्टेज को, इसलिए हमको एक और हीरो चाहिए जो तगड़े तगड़े लेवल पे थोड़ा डैमेज हो। अब देखो इसका ना यूनिफॉर्म नहीं है तो इतनी अच्छी नहीं है, सॉलिड नहीं है। मैं इसका यूनिफॉर्म बहुत जल्दी लेने वाला हूँ। क्रिस्टल हो गए हैं मेरे पास, मैं इसका यूनिफॉर्म ले लूँगा जैसे ही सेल पे आता है इसका यूनिफॉर्म। बाकी आप सूरी का भी यहाँ पे इस्तेमाल कर सकते हो, सूरी के पास में भी सेम इफेक्ट है, डैमेज इंक्रीज वाला, पचपन परसेंट डैमेज इंक्रीज अब टू सुपर विलन टाइप। आप किसी भी तरह के प्लेयर हो, आपके लिए ये मस्ट प्ले है, मतलब आप इसको खेलो डेली, चाहे ये रिक्वायर कैरेक्टर हो या ना हो। अभी हाँ ये भी सवाल रहता है कि भाई देखो हमको फ्रेगमेंट कैसे मिलेगा, नहीं मिल रहा है, तो देखो पच्चीस परसेंट का चांस रहेगा अगर एक भी कैरेक्टर नहीं मरता, जैसे कि यहाँ पे आप देख सकते हो एक भी अगर कैरेक्टर नहीं मरेगा आपका तो पच्चीस परसेंट चांस है कि आपको ये स्टोरी फ्रेगमेंट मिले। लेकिन अगर एक कैरेक्टर मर जाता है तो दस परसेंट यहाँ पे हो जाता है, और दो कैरेक्टर मर जाते हैं तो पाँच परसेंट।
तो अगर एक कैरेक्टर भी क्लियर कर लेता है ना अकेले, तब भी पाँच परसेंट का चांस रहेगा कि आपको फ्रेगमेंट मिल जाए। और अगर आप चाहते हो कि नहीं हमको हंड्रेड परसेंट गारंटी के साथ में फ्रेगमेंट चाहिए, तो ये देखो ये जो कैरेक्टर दिखा रहे हैं ना इसमें, ये देखो ये वेब है, ये रोग है, ये डेयर डेविल है, ये तीनों कैरेक्टर अगर मिलके क्लियर करेंगे इस स्टेज को सिक्स वन को, तो हंड्रेड परसेंट गारंटी के साथ में आपको स्टोरी फ्रेगमेंट मिलेगा अगर इन तीनों में से कोई मरता नहीं है। तो यस, अगर आपको फ्रेगमेंट चाहिए तो आप स्टोरी वाले कैरेक्टर भी बिल्ड कर सकते हो। लाइक जो बहुत हाई लेवल प्लेयर हैं, लाइक जिनके पास में करने के लिए कुछ नहीं है, सारे के सारे रिक्वायर्ड कैरेक्टर हैं, सारे के सारे रिक्वायर्ड यूनिफॉर्म है, सब कुछ हो रहा है, ए बी एक्स हो रहा है, ए बी एल हो रहा है, वर्ल्ड बॉस लेजेंड हो रहा है, जी बी आर हो रहा है, सब कुछ हो रहा है। तो फिर भाई आपके लिए ना एक ही गेम मोड बचा है जिसके लिए आप कैरेक्टर बिल्ड करो। story mode में देखो कौन से कैरेक्टर की रिक्वायरमेंट है, उसको बिल्ड करो, उसको अवेकन करो। मन करे तो यूनिफॉर्म लो, नहीं मन करे तो मत लो, कोई दिक्कत नहीं, आपकी मर्जी है, लेकिन कैरेक्टर बिल्ड करो। देखो यहाँ पे तीनों के तीनों अवेकन कैरेक्टर है। और इस story mode में यहाँ पे देखो टीयर थ्री हकाई करना है, ब्लैक बोल्ट करना है और इसको अवेकन करना है वार टाइगर को। तो इस तरह से आप कैरेक्टर बिल्ड करो और गारंटी के साथ में फ्रेगमेंट लो, और फ्रेगमेंट से आपको मिलने का चांस रहेगा ctp. और अगर ctp नहीं भी मिला तब भी ईओडी और टीसीपी इतना ज़्यादा मिल जाएगा कि आपको दिक्कत ही नहीं होगी, कभी आप फील ही नहीं करोगे कि भाई मेरे पास टीयर थ्री मटेरियल नहीं है, यानी कि ईओडी टीसीपी की कमी कभी आपको महसूस ही नहीं होगी अगर आप story mode डेली खेलते हो। तो ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट गेम मोड है जिसको आपको खेलना चाहिए रेगुलर बेसिस पे, और इसमें ज़्यादा से ज़्यादा आधे घंटे का टाइम लगता है। इस वाले अकाउंट में आधे घंटे का टाइम लगता है और ये आधे घंटे में क्लियर हो जाता है story mode. I hope कि आपको समझ में आ गया होगा story mode के बारे में, क्यों खेलना है, क्यों इंपॉर्टेंट है story mode और कौन सा कैरेक्टर बेस्ट है फॉर story mode. चलो फटाफट वीडियो को लाइक कर दो, चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब कर लो, नोटिफिकेशन को भी ऑन कर लो। मिलते हैं बहुत जल्द नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर।